केंद्रीय कृषि व किसान कल्याण मंत्री राधामोहन सिंह ने पूर्वी चंपारण लोकसभा सीट से नामांकन पर्चा दाखिल किया। इस दौरान उनके नामांकन रैली में भारी संख्या में NDA कार्यकर्ता मौजूद रहे। जिला बीजेपी कार्यालय से नामांकन के लिए फूलों से सजी गाड़ी पर राधामोहन सिंह का काफिला निकला, जिसके बाद पूर्वी चंपारण लोकसभा क्षेत्र के निर्वाचन पदाधिकारी शशि शेखर के सामने नामांकन भरा। नामांकन दाखिल करने के बाद उन्होंने कहा कि साल 2019 का लोकसभा चुनाव उनका अंतिम चुनाव है। इसके बाद वह कोई भी चुनाव नहीं लड़ेंगे। बता दें कि राधा मोहन ने इस सीट से नौवीं बार नामांकन दाखिल किया है। पंजाब केसरी टीवी के लिए मोतिहारी से अरुण कुमार की रिपोर्ट।